हलो फ्रेंट्स आप सभी का हमारे यूट्व चैनल में स्वागत है आज की बीडियों हम जो पढ़ने वाले हैं वह हमारे पास दा डेरेवेटिव ओफ फ़ंक्शन कोई फंक्शन है उसका डेरेवेटिव किस तरह से निकालते हैं और उसकी डेफिनिशन क्या है और किस तरह से निकाल सकते हैं हम यह सब इसमें पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम definition पढ़ते हैं let a function f depend in the interval a b then function f is called differentiable at a function c if limit extends to c fx minus fc upon x minus c existent finite energy यह जो हमारे पास limit है limit extends to c fx minus fc x minus c यह हमारे पास finitely exist करती है तो उस condition हम कहेंगे जो limit है वो पहले तो हम कहेंगे जो function है वो differentiable है अगर वो finitely exist करती है and this limit is called derivative of differential coefficient और जो यह limit होती है यह derivative और differential coefficient कहलाती है यह बहुत है अगर जो चाहए करते हैं